गरम तेल भी कुछ नहीं बिगाड सकते करोल बाग नहीं दिल्ली सबसे पुराने मार्किट्स में से एक यहां के गनेश रेस्टोरेंट में आपको कुछ ऐसा नजारा देखने को विलेगा यह देड़ के लोगा हाथा है जब किसी पकोड़े में पढ़ता है रुकता नहीं उड़ जाता है जी हाँ वो भी गरम खौलते हुए तेल से मिलिए प्रेम सिंग से 65 साल के प्रेम सिंग पिछले 10-12 सालों से ऐसे ही गरम तेल से पकोड़ों को निकालते हैं और उनके हाथ बिल्कुल भी नहीं जलते दरसल 56 साल पहले प्रेम सिंग के पापा जी ने यहां पकोड़ों की दुकान शुरू की थी और उनके पापा भी यही स्टन करते थी ये लोग गया हाथ तेल में अहां नमस्कार घर के सभी मर्दों से अनुरोध है अपनी पतनियों पर ध्यान दे क्योंकि अगर उन्होंने घर पर ये स्टन ट्राय करके देखा तो समझो बेटा दो महीने खाना आपको खुद ही बनाना पड़ेगा मतलब गरम तेल से इनकी खानदानी दोस्ती है गुरू आईए पता करते हैं कि गरम तेल से उनका प्रेम कब शुरू हुआ था सतर डिगरी सेल्सियस पर एक सेकेंड में हमारी स्किन जल जाती है पर अंकल तो करीब 120 डिगरी सेल्सियस गरम तेल से हाथों से पकोड़े निकालते हैं डॉक्टर्स का कहना है कि इनका हाथ एकदम नॉर्मल है और इनका ये कर्तब तो अच्छे-च्छे साइंटिस्ट को हैरान कर दे और ये एक्ट इनके रेस्टोरेंट का मेंन अट्राक्शन है आईए खुदी सुन लेते हैं इनके बेटे दीपक से खौलते तेल की कड़ाई में हाथ डालने की आदत तो इनके डियाने में है इसरी जेनरेशन भी इस डेरिंग अक्ट के लिए तयार हो रही है भाई दीपक तुम आतों से पकोड़े तलो या ना तलो पर लोगों का मानना है तुमारे पकोड़े टेस्टी थे, टेस्टी है और टेस्टी रहेंगे उसके लिए गरम तेल में नरम हातों से पंगे मत ले दीपू जब पकोड़े लेने जाएं और ऐसा गरम गरम जलबा देखने को मिले तो भाई लोगों का तो चौकना लाजमी होगा प्रेम सिंग जी कि ये अनोखी हरकत लोगों के लिए किसी अजूबे से कम नहीं है और जहां कुछ हटके होता है वहां भीड लगी जाती है भाईया अट्राक्शन का अट्राक्शन और सेल की सेल इस बंदे की दुकान पर लोग पकोड़े खाके यम्मी कहते होंगे कर आपको भी कुछ खाने का मन कर रहा है ना इसलिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक हाँ क्या देख रहे हो कुछ भी नहीं है